यही समय है सही समय है यही समय है भारत का अनमोल यही समय है हर देश की विकास यात्रा में एक समय ऐसा आता है जब देश खुद को नए संकल्कों के साथ आगे बढ़ाता है नए भारत के स्रजन का यह अमरुत काल है यही कोटी कोटी देश वाचियों का संकल्क है अमरुत काल अचीश वर्च का है लेकिन हमें अपने लक्षों की प्राप्ति के लिए अभी से जुड़ जाना है असक्य भुजाओ की शक्ती है गली गली में देश भगती है तुम उठो तिरक का लहरा दो भारत के भाग्य को फेरा दो नए भारत को गड़ने का यही समय है बीते वर्चों में सुरूही अनेक योजनाओं का लाब करोडों गड़िवों को उनके घर तक पहुचा है लेकिन अब हमें सेचुरेशन तक जाता है पूर्णता तक जाना है सत प्रतिशद गामों में सड़कें हो, सत प्रतिशद परिवारों का बैंक एकाउंट हो सत प्रतिशद लाभारती को आईश्मन भारत का कार्ड हो सत प्रतिशद बात्र व्यक्तियों को उजवला योजना और गैस कनेक्शन हो सरकार की विमा योजना हो पेंशन योजना हो आवाज योजना ते हमें हर उस व्यक्ति को जोड़ना है जो उसके हकदार है मेरे परिवार जनो पिक्सित भारत संकल्ब यात्रा सेचुरेशन के सरकार के लक्षों को प्राप्त करने का ससक्त माध्यम बनेगी आज हर तरफ भारत की इस सफलता की चर्चा है कि हमारी सरकार के बांच वर्षों में तेरा करोड से जादा लोग गरीबी से बाहार निकले हैं 2014 में हमने सेवक की भावना से आपके सेवक की तरह काम करना शुरो किया जिने सबसे दूर समझा जाता था सरकार खुल चल कर उनके बांस गई 2014 से पहले देश के गावों में स्वच्छता का दाइरा 40 प्रतिशत से भी कम था आज हम सत्प्रतिशत के लक्ष पर पहुत रहे हैं हमारी सरकार से पहले एल्पीजी कनेक्शन सिर्फ पच्चास पच्पन प्रतिशत गरों में था आज करीब करीब सो प्रतिशत घरों में महिलाओं को दुए से मुक्ती मिल चुकी है पहले देश के सिर्फ पच्पन प्रतिशत बच्चों को ही जीवन रक्षक टीके लगपाते थे आज लगबग सत प्रतिशत बच्चों का टीका करण हो पा रहा है आज आजी के बाट साथ दसकों में देश के सिर्फ सत्र प्रतिशत गरामिन परिवारों तक नल से जल की सुविदा थी जल जीवन मिशन की बज़े से आज ये भी सत्र प्रतिशत तक पहुँच रहा है मोदी ने समाज के बंचीतों को अपनी प्राथविक्ता बनाया क्योंकि वो लोग हैं जिनके बीच में जिया हूँ मैंने कभी ऐसे परिवारों की रोटी खाई है मैंने कभी समाज के आखरी व्यक्ति का नमक खाया है मैं आज वो कर्ज चुकाने आया हूँ यह यात्रा 15 नमेंबर भगवान विर्शा मुंडा की जन्वजेंती से शुरू करके अगले साल 26 जन्वरी तक उसको चलाये जाएगा इस यात्रा में सरकार मिशन मोड में बेद के गाउं गाउं जाएगी हर गरीब हर वन्चित को सरकारी योजनाओं का जो हकदार है उसके हक के लिए उसको लाभारती बनाया जाएगा 2018 में केंद्र सरकार ने ऐसे ही एक गराम सरवाज अभियान चलाया था भारत सरकार के एक हजार अफसरों को वो गाउं में बेजा था किराम स्वराज अभियान की तरह ही हमें विक्षित भारत संकल्प यात्रा में भी ऐसे हर हकदार को मिल करके इस योजना को सभल करने का प्रण ले करके निकलना है रिक्षित भारत संकल्प यात्रा एक तरह से देश के गरीबों को देश की माता और बहनों को देश के नव जवानों को देश के किसानों को मोदी की गारंटी है और मोदी की गारंटी याने गारंटी पूरा होने की भी गारंटी भारत को करने का यही समय है 21 सदी में भारत के सपनों और आकांशाओं को पूरा करने से कोई भी बादा अब हमें रोक नहीं सकते यही समय है, सही समय है, हारत का अनमोल समय है, यही समय है,